नीती ने करवाया परी का मूमी था क्यूंकि यहां पर हो चुकी है बबली और दिलजीत की सगाई जिसके बाद नीती बहुती ज्याता खुशे क्योंकि उसे लगता है कि अगर बबली को दिल जीत के चंगुलों से बचाना है तो पारवती को अपनी सचाई खुद अपने ही मुझसे सब को बतानी होगी लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी भी पारवती सच नहीं बता रही है क्योंकि उससे पता है कि वो कोई ना कोई चाल चल कर बबली को बचा ही लेगी दिलजीत के चंगूलों से लेकिन दोस्तों यहाँ पर जब नीती खुद हाथ में मिठाई का बोक्स लेकर आती है पारवती के पास और दिखाती है वो वीडियो जिसमें होती है बबली और दिलजीत की सगाई जिसे देखने के बाद पारवती के तो पेरो तले जमीन ही की सचाती है लेकिन फिर भी वो अपने आपको कंट्रोल में रखते हुए नीती से खेती है कि तुम एक भोले भाली लड़की की जिन्गी क्यों बर्बाद कर रही हो मैंने तुम से कितनी बार कहा कि मैं उसकी बेहिन नहीं हूँ लेकिन दोस्तों यहाँ पर नीती ने भी कह दिया है कि जब तक वह सच्चाई नहीं उगलेगी बबली के साथ ऐसे ही अत्याचार दिल जित करता रहीगा जीहा